2014 में सुंदर पिचाई जी ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था गूगल के अंदर Android One और उस जमाने में ज़ोर शोर से आया था कि यहाँ पे आपको एक अच्छे मोबाइल फोन के अंदर एक स्टॉक android एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। और सिंपल सा मतलब यहाँ पे ये था कि कोई भी कंपनी अपना android के अंदर हार्डवेयर बनाएगी, लेकिन सॉफ्टवेयर उसके अंदर प्रॉपर गूगल का होगा, सारी अपडेट गूगल की आएँगे और प्योर एक स्टॉक android का एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। 2014 में ज़ोर शोर से इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन प्रॉब्लम यह कि अभी इस समय Android One वाले फोन आखिर है कहां पे। तो यार आज इस वीडियो में इसी के बारे में पता लगाते हैं आखिर Android One की कहानी क्या है, वो कहां गया और क्या आपको फ्यूचर में Android One वाले फोन देखने को मिल सकते हैं। तो क्या हो रहा है Android One के साथ, वीडियो में पूरे एंड तक देखते रहना, बात करने वाले हैं। पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो Android One के साथ जब शुरुआत हुई थी तो यहाँ पे तीन कंपनीज जैसे माइक्रोमैक्स, स्पाइस, कार्बन, इनके फोन्स आपको देखने को मिले थे। और उनके अंदर खास बात ये थी, गूगल वालों ने यह सोचा था कि इंडिया या दूसरी काफी सारी कंट्रीज में अभी भी smartphone ज्यादा पॉपुलर है नहीं, और जितने भी बजट smartphone होते हैं उनके अंदर होता है सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस काफी ज्यादा खराब। तो गूगल को लगा कुछ बजट एंट्री लेवल फोन निकाले जाए इन जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स है उनका यूज करके, जिसके अंदर हार्डवेयर ये लोग बनाएंगे और उसकी स्पेसिफिकेशन भी गूगल सेट करेगा, हार्डवेयर ये लोग बनाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, बेचेंगे ये, लेकिन जो सॉफ्टवेयर का पूरा कंट्रोल होगा वो होगा 100% यहाँ पे गूगल के पास। उस जमाने में काफी तेजी से पॉपुलर हुआ था, कुछ लोगों को ये चीज बहुत ही ज्यादा पसंद आई थी, लेकिन देखा तो फिर मार्केट में अपनी जगह बना नहीं पाए। इवन एक राज की बात बताऊं आप लोग को, Android One से पहले गूगल ये सिमिलर चीज गूगल के प्ले एडिशन के साथ भी ट्राई कर चुकी है, जहां पे Samsung, HTC बड़ी कंपनीज अपने फ्लैगशिप फोन के अंदर स्टॉक android का जो एक्सपीरियंस होता है वो दे रही थी, जहां पे सॉफ्टवेयर डायरेक्टली कंट्रोल्ड होगा गूगल से। ये भी काफी कमाल का कंसेप्ट था, ये कंसेप्ट नहीं चला। उसके बाद Android One आया। अब देखा है तो उसके one of the key reason ये था कि धीरे धीरे इंडिया का मार्केट बदल रहा था। Xiaomi जैसी कंपनी इंडिया के अंदर आ गई थी जो बहुत ही अफोर्डेबल रेट में बहुत ही जबरदस्त फोन ले रही थी, और इसलिए Android One वाला जो मार्केट है वो यहाँ पे इतना तेजी से निकल नहीं पाया। लेकिन कहानी में ट्विस्ट आता है 2017 में, जब यहाँ पे MI A1 निकालती है Xiaomi। अब उस जमाने में क्या था कि Xiaomi के हिसाब से उन्होंने थोड़ी बहुत कंडीशन वगैरह चेंज करी थी। मतलब पहले क्या होता था, Android One के प्रोग्राम के अंदर आने के लिए कंडीशंस काफी ज्यादा खतरनाक थी, मतलब कि प्रॉपर सॉफ्टवेयर कंट्रोल गूगल के पास होगा, पांच से ज्यादा प्रीलोड ऐप्स रख नहीं सकते आप, जो एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल्ड होंगी हर एक एप्लीकेशन को गूगल सर्टिफाई करेगा जो आउट ऑफ द बॉक्स या देखने को मिलेगी, यानी गूगल की काफी सारे रिस्ट्रिक्शंस वगैरह थी। लेकिन वही जब Xiaomi के पास गया तो उन्होंने स्टॉक android को अपने हिसाब से थोड़ा बहुत मॉडिफाई किया, यानी कि स्टॉक android रहा लेकिन कैमरा वो अपनी देते, MI का स्टोर वो अपनी देते थे, कुछ वो अपनी एप्लीकेशन दे रहे थे। और जहां पहले सॉफ्टवेयर का पूरा कंट्रोल गूगल के पास था, इस बार सॉफ्टवेयर का कंट्रोल गूगल के पास कम रहा लेकिन Xiaomi के पास आ गया। यानी कि गूगल को पास स्पेसिफिकेशन सेट करने की ये ये चीजें मोबाइल फोन में होनी चाहिए, ये ये सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, अब अब अपडेट मिलना चाहिए। एग्जीक्यूशन वाला पार्ट जो पहले गूगल के पास था वो हट के अब Xiaomi के पास चला गया।
और देखा तो Xiaomi का Mi A1 काफी जबरदस्त हिट फोन था। इसके साथ ही Xiaomi ने अपना Mi A2 निकाला और इसके साथ ही बाकी सारी कंपनीज ने भी अपने Android One के फोन निकाले। लेकिन अभी कहानी क्या चल रही है, इवन आप खुद जाके देखेंगे Android One की वेबसाइट पे, वहां पे आपको सब पुराने फोन देखने को मिलते हैं, जैसे Nokia 5.3, Motorola One Action, Xiaomi का A3, Motorola One Vision, ये सारे पुराने फोन थे। इवन मोटोरोला ने अब तो खुद Android One वाले फोन निकालने बंद भी कर दिए और खुद जो Nokia है, HMD Global है, वो खुद अब Android One का रास्ता भी नहीं ले रही, वो खुद अब इस चीज को प्रमोट नहीं कर रहे। वो प्रमोट करते pure Android experience, stock Android experience, वो भी Android One से यहाँ पे काफी ज्यादा दूर हो गए हैं। अब देखा जाए तो इसके यहाँ पे डाउनफॉल का यहाँ पे रीजन क्या रहता है, देखो यहाँ पे ये रहता है कि काफी सारी जो कंपनीज है वो आज के समय में अपने सॉफ्टवेयर स्किन के ऊपर काफी ज्यादा इन्वेस्ट कर रही है। जैसे की बात करें, काफी अच्छा एग्जांपल है Realme का। Realme ने कभी भी अपना Android One फोन नहीं निकाला, लेकिन 2019 में एक रूमर इनका काफी देर से चल रहा था कि इनका एक Android One वाला फोन आने वाला है, लेकिन उसके चलते यहाँ पे चीज आपको कभी देखने को नहीं मिली। पीछे का इंटरनल रीजन यही था कि वहां पे जितनी मेहनत वो लोग एक stock android वाला फोन बनाने में कर रहे थे जो कि Android One प्रोग्राम के साथ आएगा, उतने में उनका Realme UI तैयार हो रहा था। तो एट द एंड ऑफ द उन्होंने सोचा कि Android One पे क्यों फोकस कर रहे हैं, हम एक Realme UI पे फोकस करते हैं और उसके अंदर वो अपना कस्टमाइज एक्सपीरियंस देते हैं और सारी की सारी चीज उन्होंने वहां पे मूव कर दी कि यहाँ पे कंसिस्टेंट एक्सपीरियंस रहेगा, सभी फोन्स के अंदर एक जैसे फीचर, एक जैसी चीज आपको देखने को मिलेंगी, इसलिए उन्होंने Realme UI पे फोकस किया। इवन देखा जाए तो Android One Xiaomi ने भी इसलिए डिच कर दिया कि वो लोग MIUI को यहाँ पे ज्यादा प्रमोट करना चाहते थे और उन्हें लग रहा था कि Android One को निकालते निकालते जो MIUI जो उनकी ओरिजिनल आइडेंटिटी है वो यहाँ पे दूर हो जाएगी, इसलिए वहां पर उन्होंने MIUI के ऊपर ज्यादा फोकस किया बजाय कि Android One के। और अभी के समय में स्टेट ही रहेगी कि google का Android One प्लेटफॉर्म पहले काफी अलग था, उसके बाद जाके काफी अलग हो गया। जहां पहले पूरा कंट्रोल google के पास रहता था, अब उसके बाद जैसी कंपनीज के पास पूरा कंट्रोल आने लग गया तो Android One वो चीज नहीं रह गया जो चीज google ने यहाँ पे सोची थी। अभी इस समय देखा तो सिर्फ एक नाम का प्लेटफॉर्म है, ये देखा तो बिल्कुल ही Dead है और कोई भी Android One वाला फोन आए चाहे नहीं आए, उसके अंदर सॉफ्टवेयर जो रहता है ना उसकी कंपनी ही यहाँ पे डिसाइड करती है कि एग्जैक्टली उसे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस कैसे देना है। इसलिए मोटोरोला देखो, वो लोग प्योर android पे फोकस करते हैं, अपनी मोटोरोला की माई यूएक्स लेयर पे यहाँ पे फोकस कर रहे हैं बजाय कि Android One के ऊपर। सेम कहानी यहाँ पे Nokia के साथ है और यही एक रीजन है कि Android One वाली चीज जो रहती है, stock android वाली चीज रहती है, कभी मार्केट में सक्सेसफुल नहीं हो पाई, क्योंकि stock android के साथ लिमिटेड फीचर डाल सकते हैं, खुद की स्किन बना के आप एक डिफरेंशिएशन फैक्टर क्रिएट कर सकते हैं, उसके अंदर यूनिक फीचर डाल सकते हैं और लोगों को बता सकते हैं कि उनके फोन में क्या अलग है जो दूसरे फोनों में नहीं है। और इसी तरीके से जो कस्टम यूआई, कस्टम स्किन्स होती है वो यहाँ पे चली। आप खुद ही देख सकते हो वन यूआई ने भी यही काम किया। ऑक्सीजन ओएस का काफी अच्छा एग्जांपल है। Stock android से कलर ओएस वाले के ऊपर इसलिए मूव करे थे क्योंकि कलर ओएस काफी ज्यादा फीचर रिच था, जबकि ऑक्सीजन ओएस काफी हद तक stock android के साथ था और यही उसकी कमी थी कि उसके अंदर वो ज्यादा फीचर्स नहीं डाल सकते थे जब तक वो किसी नई स्किन के ऊपर मूव ना करे। और देखा तो यही एक पीछे की कहानी चल रही Android One वाले फोन्स के अंदर कि अपनी एक अलग जगह बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो अपनी यहाँ पे एक अलग जगह नहीं बना पा रहे थे। अब देखा तो google ने भी जो Android One का रास्ता वो छोड़ दिया इसके पीछे, क्योंकि गूगल के पीछे का मेन एम ये था कि वो सस्ते जो बजट फोन्स होते हैं ना, वहां पे अफोर्डेबल कैटेगरी के Android फोन को लेके आए और यही चीज आगे चल के Android Go में बदल गई। Android Go यही चीज है कि एक लाइट वर्जन होता है Android का, जिसके अंदर गो बेस्ड ऐप्स चलती है और जो बिल्कुल ही एंट्री लेवल फोन्स होते हैं पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार वाले, उनके अंदर आपको ये चीज़ें इधर देखने को मिलेगी। इससे ज़्यादा आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। यानी कि उन्होंने भी एक ऐसा ओएस यहाँ पे डेवलप कर दिया जो बिल्कुल ही एंट्री लेवल हार्डवेयर पे चलाया जा सके और उसके अंदर भी कंपनीज को पूरी छूट दे दी कि वो अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सके। इसके साथ ही जो गूगल वाले, उनका यहाँ पे जो फोकस है वो तो अब जियो फोन नेक्स्ट के साथ भी कि वहां पे वो प्रगति ओएस के ऊपर फोकस कर रहा है, जहाँ पे एंट्री लेवल फोन के लिए एक स्पेशल ओएस बनाया जा सके, जहाँ पे Android और उसके फीचर्स को इंप्लीमेंट किया जा सके, प्लस एक स्टेबल एक्सपीरियंस दिया जा सके, वो भी एंट्री लेवल हार्डवेयर के अंदर। अभी गूगल का यहाँ पे जो मेन एम है वो उधर हो चुका है शिफ्ट, ना कि ये एम है कि ज्यादा से ज्यादा फोन stock Android के ऊपर चले। इवन गूगल वाले तो खुद जब से फोन बनाने लगे तब से बाकी सारी कंपनीज है ना, वो खुद अब stock Android फोन बनाने के लिए पीछे हट रही है। और जैसे गूगल यहाँ पे मोबाइल फोन मार्केट के अंदर कूद गई, पिक्सल फोन बना रही है, और उस रेंज के अंदर गूगल से डायरेक्टली कंपीट ना करने के लिए कंपनी अपनी खुद की यूआई को यहाँ पे ज्यादा पॉपुलर कर रही है। तो at the end of the day बात ये करें Android One वाले प्रोग्राम के अंदर चीज काफी अच्छी थी, सोच काफी अच्छी थी। अगर ये चीज अगर अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट होती तो शायद आपको बहुत सारे फोन्स आइडेंटिकल देखने को मिलते और डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होता है ना मोबाइल फोन के अंदर, वो यहाँ पे खत्म हो जाता। अभी क्या होता है कि सारे हार्डवेयर सेम है, चिप सेम है और सॉफ्टवेयर भी अगर सेम हो जाता तो यूनिकनेस होती फोन की, वो खत्म हो जाती। और शायद गूगल को भी यही लगा कि ये चीज सही तरीके से काम नहीं कर रही और जिस तरीके से चल रही चीजें वैसी उसे सपोर्ट करना चाहिए और अपना खुद का हार्डवेयर मार्केट में निकालना चाहिए। तो शायद यही चीजों के इंप्लीमेंटेशन से चीजें काफी ज्यादा बदली यहाँ पे। और देख के लगता नहीं कि फ्यूचर के अंदर आपको कभी भी कोई भी Android One वाला फोन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चीज काफी अच्छी थी, लेकिन लगता नहीं आगे चल के कभी सक्सेस हो पाएगी चीज। हो सकता है कि stock Android, प्योर Android के साथ कुछ और फोन देखने को मिले, लेकिन Android फोन देखा जाए शायद अभी के समय में डेड हो चुका है। लेकिन इसका मतलब यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं कि गूगल को यहाँ पे Android की यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं पड़ी है। वो यहाँ पे अलग अलग टाइप के रूल्स रेगुलेशंस लगा रहे हैं। जैसे कि कहा गया कि Android 13 के अंदर आपको मटेरियल यू डालना मैंडेटरी हो जाएगा काफी सारी कंपनीज को, तो उसका स्किन उन्हें डालना है, मिनिमम अपडेट्स प्रोवाइड करना उन्होंने मैंडेटरी कर दिया है, सॉफ्टवेयर सपोर्ट, सिक्योरिटी पैचेस के अपडेट, ये काफी सारी चीजें अलग अलग टाइप के रिस्ट्रिक्शंस डाल रही है अभी Android के प्रोग्राम के अंदर, जहां पे कोई भी कंपनी अगर अपना Android फोन निकाले, भले वो किसी प्रोग्राम के अंदर आता है या नहीं आता, लेकिन अगर उसके अंदर गूगल की प्ले सर्विसेज चल रही है तो उसके अंदर उन्हें कुछ मिनिमम चीजें यहाँ पे फॉलो करनी पड़ेंगी, जिससे वो सभी फोन्स के अंदर एक सिक्योर, स्टेबल, कंसिस्टेंट Android का एक एक्सपीरियंस दे पाए। अभी गूगल का जो मेन प्लान है वो तो यहाँ पे ये चल रहा है। बाकी जाते जाते मेरा आप लोगों से एक सवाल है, क्या आप लोगों ने कभी Android One वाले फोन यहाँ पे यूज करे? ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ठीक है, गुड देखने के लिए मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.